सब्सक्राइब इंटेलेक्शिल इंडीज एंप्रेस्ट बैल इकन और नेवर मिस अनी अपडेट अगर आपको नहीं पता इस बारे में तो भी आप वीडियो देखना आपको बिल्कुल सज में आ जाएगा कि क्या होता है इस सिस्टम पास्कल लोग ऐसा कहता है कि कोई अनकंप्रेसिबल अगर लिक्विड है उसके अंदर अगर कहीं पे वो मूव कर रहा है तो उसकी प्रेशर फोर्स कॉंसेंट रहती है अब समझ लेते हैं इस शीज को सबसे पहले इंकंप्रेसिबल फ्लूड क्या होता है इंकंप्रेसिबल फ्लूड का मतलब लेके चलिए जैसे कि यह प्लास्चिक है अगर मैं इसको दबाऊंगा तो एक टाइम ऐसा आएगा कि यह कंप्रेस हो जाएगा तो मानके चल रहे है अगर एक इंकंप्रेसिबल फ्लूड कहीं पे मूफ कर रहा है तो उसकी प्रेशर फ्लूड का मतलब होता है मानके चलिए एक पाइप है पाइप के अंदर एक फ्लूड मूफ कर रहा है तो इसके उपर पर यूनिट एरिया के उपर जितनी प्रेशर लग रहा होगा पर यू scientist नहीं और engineer से मैं कहूँगा बहुत ज़्यादा यूज किया है आप भी कर सकते हो मैं बहुत सारी inventions के बारे में बात करूँगा जो कि hypothetically मैंने और मेरा एक दोस्त है राहिल उसने करी थी बहुत सारी तो देखिए इसके अंदर हमको क्या करना है हमको है लेना एक pipe इसे लंबा सा pipe है उसकी यहाँ पे छेट करना और यहाँ पे छेट करना है ठीक है उसके यहाँ पे एक injection लगा देना है और एक यहाँ पे injection लगा देना है pipe के अंदर fluid भर देना है और pipe दोनों साइड से close है pipe के अंदर fluid भर देना है injection के अंदर fluid भर देना है तो जब हम यहां से injection दबाएगे तो हम देखेंगे यह वाला injection अपने आप ऊपर हो रहा है यह तो normal सी बाता ऐसा हो जाता है अब यहां पे एक चीज आती है अभी यहां पे क्या था है जब हम इसको दबा रहे थे तो इसका जो mouth था ना वो इतना पतला था example के लिए पर अब यहां पे जो इसका mouth है ना वो हमने इतना मूटा कर दिया मतला मांगे चलिए 5 times कर दिया तो हमने यहां पे जितनी force लगाई वो यहां पे 5 times हो जाएगी क्यों हो ऐसा क्योंकि per unit pressure force सेम है यहां पे हम जो total force निकाल रहे थे वो pressure force into में total area कर रहे थे यहां पे वो same formula चल रहा था पर यहां पे area बढ़ गया इस चक्र में total pressure बढ़ गया अब breaking system होता है भाई हम गाड़ी चला रहे है 90 की speed में 100 की speed में अब कितनी force से गाड़ी चल रहे होगी यह लेके चलो ना force का formula अगर आपको नहीं पता तो क्या होता है mass into my acceleration अब गाड़ी की जितनी speed से चल रहे है उसको आपको multiply करना है गाड़ी का कितना weight है अब उतनी force create हो रखी है उसको आपने किस से रोक लिया भाई हलकी सी इस पैर से ब्रेक बढ़ाई और गाड़ी रोक गई अब यह कैसा हुआ यह भी इसी के थुरू हुआ उसमें क्या किया आपने अंदर liquid भर रखा है वो liquid oil होते है incompressible oil होते है perfect incompressible liquid नहीं होते है पर मानके चलते है एक पसंट दो पसंट कही compress होता है खाली तो हमने उसको दबाया उससे इतनी force create हुई हमने उसको बड़े-बड़े pipeों से जोड़के चारों में divide कर दिया इस चकर में तो हमारी वो दबाय हुई X force 15, 20, 100 times हो जाती है hydraulic lift भी होती है अगर आप चाहो मैं आप अपने दोस और रहिल और मेरा experiment के बारे में बात करता हूँ एक छोटी से आपको motor लेनी है वो जो छोटी खिलोने वाली गाड़ी में आती है दस उपे वाली उसके अंदर क्या होता है rotary motion होता है मतलब वो गोल-गोल घुमती है अब आप देख सकते हो YouTube पे वीडियोस मिल लाएगी आपने engine का system देखा होगा आप search मार सकते हो आपके बास अपना जुगाड़ मनाना है यह आपके उपर है आपको किस तरीके से मनाना है यह सब engineers को मैं बता रहा हूँ अगर आप engineer नहीं हो तो भी अपना जुगाड़ तो मनाई सकते हो engineering होनी ही जुगाड़ के लिए तो आपने क्या किया आपने reciprocating motion create कर दिया अब reciprocating motion create करने के बाद अब मांगे चलते हैं जो motor है यह x amount की force create कर रही है अब वो reciprocating motion के अंदर x amount की force create हो रही है अब आपने क्या किया इतने से pipe के अंदर उसको जोड़ दिया यह जो reciprocating motion चल रहा हो इतने से pipe के अंदर जोड़ दिया अब एक छोटी सी motor इतने से fluid को हिला रही है इसके साथ में आपने 5 अगे pipe जोड़ दिये जिनके थोड़े मोटे मोटे head है example के लिए दे रहा हो तो आपने x amount की force निका लिए और उसको 5 times कर दिया नीचे ऐसे नीचे फिर लगाया और उसको फिर 5 times कर दिया ऐसे फिर लगाया 5 times कर दिया ऐसे करकर के आपने बहुत amount of force create कर ली अब आप उस force का किस किस तरीके से use कर सकते हो वो आपके उपर है अगर आपको एक गाड़ी चलानी है आपने क्या किया तो उसके अंदर जो मान के चलिये ऐसे आपने 10 pipes लगए 10 12 pipes लगए पहले एक के साथ 5 जोड़े फिर एक एक के साथ 5 जोड़े फिर एक के साथ 5 जोड़े ऐसे कर करके सबसे नीचे वाला सिस्टम है उसके एक पाइप के अंदर भौता कतो ने वाली है तो आपने उसके एक पाइप को एक टायर से जोड़ दी है रोबर्ट की तो क्या हो रहा है वो 100 टाइम्स जो आपने बनाया है उसके 100 टाइम्स या फिर 200 टाइम्स calculate करना पड़ेगा कितना हो उतने टाइम्स force create करेगा तो आपने इतनी सी motor यूज़ करी और उससे आपने कितनी सारी force create कर दी हाँ यह system थोड़ा सा complex हो जाता है और system थोड़ा सा बड़ा हो सकता है तो इस checker में हमने इसको feasibly नहीं समझा पर अगर आप दिमाख लगाओ छोटे छोटे चोटे capillaries के अंदर काम करो उसके बड़े में करो तो यह चीज़ possible हो सकती है तो मैंने अपनी best कोशिश करी है मैं आपको समझा पाऊं कि Pascal law क्या होता है अगर आपको theory के अंदर जाना है तो नीचे description में चेक कर लेना किस ने बनाया था कब बनाया था क्या होती है definition accuracy मैं concept clear करने वाला बंद हूँ तो मैंने आपको concept clear करना चाहता definition definition नहीं बता रहा है तो ठीक है दोस्तों इसी साथ यह वीडियो खतम होती है आशा करता हो को अच्छी लगी होगी कोई दिक्काद नीचे comment नों से पूछने ला अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो like कर देना ना अच्छी लगी हो तो dislike कर देना समझना आई हो तो नीचे comment करना और चाहो तो तुबारे से वीडियो को देख लेना अच्छी लगी हो तुबारा कि लिटी हो तो इच्छी का देट होाँ अच्छी लगी हो तो आप आदावा कि जगकि लेना